आज से हम इतिहास विषय की एनसीईआरटी को भी स्टार्ट कर रहे हैं। आज हम क्लास सिक्स की एनसीईआरटी चैप्टर फ़र्स्ट से स्टार्ट करेंगे और क्लास सिक्स की एनसीईआरटी के सभी चैप्टर ख़त्म करते हुए फिर हम बढ़ते हुए जाएँगे सेवन, एट, नाइन और इस तरीके से ट्वेल्व क्लास तक की सारी एनसीईआरटी हिस्ट्री को भी कवर करेंगे। शाम वाले वीडियो में कवर करेंगे हम भूगोल विषय को और सुबह के वीडियो में हम कवर करेंगे एनसीईआरटी हिस्ट्री की। ठीक है तो क्लास सिक्स से स्टार्ट करते हैं। पहला चैप्टर है कब, क्यों, कहाँ और कैसे। इसको मैंने चैप्टर को मैंने पहले पढ़ लिया है, इसलिए मैंने इसको ज़्यादातर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को और कॉन्सेप्ट्स को अंडरलाइन कर लिया है। तो इसमें से एक मानचित्र का सेक्शन है जिसमें से तीन चार चीज़ें इंपॉर्टेंट बात कही गई है तो उनको भी हम यहाँ पे देखते हुए चलेंगे। इसमें पहले जैसे एक फैक्ट कहा गया कि नर्मदा नदी का पता लगाओ मानचित्र एक में तो ये भी हम देख लेंगे नर्मदा नदी कहाँ पर है। इसके अलावा दो चीज़ों के बारे में और भी कहा गया एक कहा गया उत्तर पश्चिम के सुलेमान और किरथर पहाड़ियों के बारे में देखने के लिए कहा गया है कि इन चीज़ों के बारे में देखिए। इसके अतिरिक्त बात की गई है उत्तर पूर्व में, मध्य में गारो तथा मध्य भारत में विंध्य की पर्वत श्रृंखलाओं के बारे में, पहाड़ियों के बारे में पता लगाने के लिए कहा गया है। तो हम यहाँ पे इस चीज़ को सबसे पहले स्टार्ट से देख लेते हैं। ये है इनमें इन्होंने कहा कि नर्मदा नदी का पता लगाइए तो मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलने वाली ये नर्मदा नदी है जो यहाँ से ये निकली हुई है और सतपुड़ा की पर्वत श्रृंखला से होते हुए फिर जाकर के अरब सागर में अपना जल गिरा देती है। तो ये हो गई नर्मदा नदी। इसके अलावा जो किरथर और सुलेमान की बात की गई है तो जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच जो सीमा रेखा है वहाँ पर ये किरथर की पहाड़ियाँ हैं और इसके अतिरिक्त सुलेमान की ये पर्वत श्रृंखला यहाँ पर पाई जाती है। अब हम बात कर लेते हैं पूर्व में जो गारो की पहाड़ियों के बारे में बात की गई है तो ये है गारो की पहाड़ियाँ यहाँ पर और विंध्य की जो पहाड़ियाँ हैं ये यहाँ पे आपका गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र से होते हुए इधर लगभग लगभग पूरे छत्तीसगढ़ तक फैली हुई हैं, जिन्हें हम divider between North India and South India भी कहते हैं। उत्तर भारत और दक्षिण भारत का विभाजक भी कहा जाता कहा जाता है। तो बाकी ये पूरा का पूरा मैपिंग का सेक्शन है जिसमें से कुछ चीज़ें देखनी थी। मानचित्र पर सिंधु तथा इनकी सहायक नदियों के बारे में भी पता लगाना था, तो ये ज्योग्राफी से रिलेटेड भी क्वेश्चन है। सिंधु नदी का जो उद्गम होता है वो तिब्बत वाले इलाके से होता है, फिर इसकी जो पांच नदियां हैं उसमें से तो सिंधु के बाद में कौन कौन सी हैं वो एक बार हम देख लेते हैं। तो सिंधु के बाद में झेलम है, फिर चिनाब है, फिर रावी है, फिर ब्यास है, फिर सतलज है। तो ये कुछ नदियां हैं जो सिंधु की सहायक नदियां हैं, यहाँ पे मैप में भी हम देख लेते हैं। तो ये देखिए सिंधु, ये सिंधु नदी यहाँ पे बहती हुई गई हुई है, इसके बाद में ये झेलम है, फिर चिनाब है, फिर रावी है, फिर ये ब्यास है और ब्यास के बाद में ये साथ में सतलज नदी है, फिर मीठनकोट के पास जाकर के पंजाब में पांचों नदियाँ आपस में मिल जाती हैं। अब हम बात कर लेते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। लगभग सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे कुछ जो आरंभिक नगर थे वो फले फूले थे। देखिए ये क्वेश्चन यहाँ से इंपॉर्टेंट बन जाता है, सिंधु और सहायक नदियाँ। इसके बाद में लिखा गया कि सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे कुछ जो आरंभिक नगर हैं वो फले फूले थे। तो जो आरंभिक नगर हैं वो किसके किनारे फले फूले हैं? शुरुआत वाले वो सिंधु और उसकी सहायक नदियों के किनारे फले फूले हैं। अभी नीचे हम देखेंगे, इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछा गया है। गंगा व सहायक नदियों के किनारे समुद्र के तटवर्ती इलाकों में इन नगरों का विकास लगभग पच्चीस सौ ईस्वी पर पूर्व हुआ। तो कहने का मतलब ये है कि जो सिंधु और सहायक नदियों के किनारे जो प्रारंभिक नगर फले फूले थे, इन्हीं का विकास जो है गंगा और इनकी सहायक नदियों और समुद्र तटवर्ती इलाकों में कब हुआ? 2500 वर्ष पूर्व हुआ। तो सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व जो सभ्यता सिंधु और उनकी सहायक नदियों के किनारे जन्मी, उसका विकास कहाँ पे हुआ? तो गंगा और उसकी सहायक नदियों के साथ में हुआ। इसके बाद में कहा गया गंगा और इसकी सहायक सोन नदी का पता लगाओ मैप में। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट ये देखिए फैक्ट है कि गंगा नदी के दक्षिण में इन नदियों के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में किस नाम से जाना जाता था? तो मगध नाम से जाना जाता था। यूपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है, स्टेट पीसीएस के लिए भी गंगा नदी का जो दक्षिण का इलाका है और इनके जो आसपास का क्षेत्र है, प्राचीन काल में इसे हम लोग किसके नाम से जानते थे? मगध के नाम से जानते थे। उन्होंने एक विशाल राज्य की स्थापना की थी क्योंकि इसके शासक जो क्या थे वो बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली थे। आगे बात कर लेते हैं इसके अतिरिक्त क्या क्या यहाँ पे इंपॉर्टेंट इस चैप्टर से हमें देखने को मिल सकता है। तो इसमें खास तौर से जो कब और क्या कैसे, तो खास तौर से इसमें ये समझाने की कोशिश की गई है इस चैप्टर के अंतर्गत कि जो मैपिंग का सेक्शन है कि कौन कौन से इंपॉर्टेंट स्थान है वो कहाँ कहाँ पर हैं और कौन कौन सी नदियों के किनारे सभ्यता का डेवलपमेंट हुआ, उन नदियों की स्थिति कहाँ पर है, इस चीज़ को हम यहाँ पर जान पाएँ। इस चैप्टर में इस चीज़ को खास तौर से समझाने की कोशिश की गई है। इसके अलावा समूह का जो उल्लेख है संस्कृत की जो संस्कृत है इसकी आरंभिक जो लगभग पैंतीस सौ वर्ष पुरानी है कृति ऋग्वेद, इसमें से इसके बारे में तमाम सारी जानकारी मिलती है। फिर यहाँ पे एक पांडुलिपि के बारे में बताया गया। पांडुलिपि को जो लैटिन वर्ड है उसमें अंग्रेजी में इसको क्या बोलते हैं, जो अंग्रेजी में मैन्यूस्क्रिप्ट इसको कहा जाता है। तो ये है पांडुलिपि के बारे में। इसके अतिरिक्त यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि यहाँ महाकाव्य, कविताएँ, नाटक भी हैं। इनमें से कई संस्कृत में लिखे हुए मिलते हैं। इसके अतिरिक्त अन्य प्राकृत भाषा, तमिल भाषा में प्राकृत भाषा का प्रयोग आम लोग करते थे। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पे कि जो प्राकृत भाषा का प्रयोग इसका कौन करता था, तो जो सामान्य लोग थे, जन सामान्य था, वो किस भाषा का प्रयोग करते थे? प्राकृत भाषा का प्रयोग करते थे। यहाँ पर हम अभिलेखों का अध्ययन भी कर सकते हैं। अभिलेखों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो ईपीग्राफी कहा जाता है। यहाँ पे ये अशोक का एक अभिलेख इन्होंने दिखाया है जो कंधार में मिला है अफगानिस्तान से यहाँ पे। और अब अशोक का जो गुजरात अभिलेख है उसमें उसका नाम अशोक मिलता है, ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। इसके बाद में यहाँ पे कुछ मृदभांड हैं जो पुराने मिट्टी के बर्तन हैं, उनके बारे में यहाँ पे बताया गया है। फिर अब यहाँ पे एक चीज़ यहाँ इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत पढ़ लेते हैं जानकारी के लिए खास तौर से जो हमने टाइटल देखा है इनकी बुक में, क्या तुमने पुस्तक के शीर्षक हमारे अतीत पर ध्यान दिया। यहाँ पे एक चीज़ को ध्यान देना है कि यहाँ पे हमारा नहीं कहा गया बल्कि हमारे अतीत कहा गया। क्यों? क्योंकि इसका प्रयोग बहुवचन के रूप में कहा गया है। ऐसा त, ऐसा तथ्य इस ओर ध्यान दिलाने के लिए किया गया है कि अलग अलग समूह के लोगों के लिए अतीत के अलग अलग मायने हैं। तो ये एक इम्पोर्टेंट फैक्ट यहाँ पे था जानने के लिए, हमारे नॉलेज के लिए। फिर तिथियों का मतलब है, तिथियों के बारे में बताया गया है, कुछ शॉर्ट फॉर्म में देख लेते हैं यहाँ पे, जैसे कि 200 वर्ष इस तरह के ईसाई धर्म के ईसा मसीह के जन्म से की जाती है। अतः 200 वर्ष कहने, 2000 वर्ष कहने का तात्पर्य ईसा मसीह के जन्म के 2000 वर्ष बाद से है। ईसा मसीह के जन्म के पूर्व की सभी तिथियों को ईपू यानी कि ईसा पूर्व या ईसा से पहले के रूप में जानी जाती है।
इस पुस्तक में हम 2000 को अपना आरंभिक बिंदु मान करके वर्तमान से पूर्व की स्थितियों का जो है अध्ययन करेंगे। अब यहाँ पे देखिए इतिहास और तिथियों के बारे में बताया गया पूरा का पूरा। जैसे बीसी का मतलब है, हिंदी में इसको हम लोग ईसा पूर्व कहते हैं। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट, यानी कि ईसा पूर्व। कभी कभी यहाँ पे क्या लिखा होता है? एडी लिखा होता है, इसका मतलब है इनो डोमिनी, इसका मतलब ईसा मसीह के जन्म के पहले, ठीक है। इसी तरीके से जैसे कभी कभी सीई लिखा होता है या बीसी की जगह पर बीसी होता है, तो सीई अक्षरों का मतलब होता है कॉमन ईरा और बीसी का मतलब होता है बिफोर कॉमन ईरा, ठीक है। तो इस तरीके से जैसे है कि बिफोर प्रेजेंट बीपी का भी प्रयोग किया जाता है प्रश्न तीन पर, इस तरीके से तमाम सारी चीज़ें। अब यहाँ पे एक मैन्यूस्क्रिप्ट के बारे में, लिपियों के बारे में देखिए बताया गया है कौन कौन सी लिपियाँ। अब उपयोगी शब्द यहाँ पे कुछ चीज़ों को हमको पढ़ने को मिला, जैसे यात्रा है, पांडुलिपि है, अभिलेख है, पुरातत्व है, इतिहासकार है, स्रोत है, है ना। इसके अतिरिक्त अज्ञात लिपि का जो है अर्थ निकालना है किस तरीके से, तो उन चीज़ों के बारे में भी इस चैप्टर से हमको तो काफ़ी काफ़ी हद तक चीज़ें जानने को मिल जाती हैं। इसके अलावा आप देखिए यहाँ पे मिलान से कुछ पूछा गया, ये बहुत इंपॉर्टेंट। जैसे नर्मदा नदी की बात की गई तो नर्मदा नदी पे क्या होता था स्टार्ट में, नर्मदा नदी में आखेट और संग्रह, जो नर्मदा नदी के किनारे क्या है यहाँ पे आखेट और संग्रह। मग, मगध क्या था? मगध पहला बड़ा राज्य था जिसकी स्थापना की गई थी। गारो की पहाड़ियाँ जो हमारा पूर्वोत्तर में पड़ती हैं, यहाँ पे आरंभिक कृषि के साथ ही मिलते हैं। सिंधु और जो इसकी सहायक नदियाँ यहाँ पे क्या हुआ था, तो यहाँ पे जो प्रथम नगर है ये सिंधु और सहायक नदियों के किनारे, और गंगा नदी घाटी क्या है यहाँ पे 2500 वर्ष पूर्व के नगरों का विकास हुआ था। तो ये था पहला चैप्टर इसका, और नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे इसके अगले चैप्टर के बारे में। Thank you, thank you so much.